नमस्कार, Sai Son Study Zone में आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। और आज हम लोग एक कविता का अध्ययन करेंगे जिसके लेखक का नाम है सत्य नारायण लाल जी। सत्यनारायण जी का जन्म भोजपुर ज़िला में 1914 में हुआ और 2004 में इनका देहांत हो गया। तो आइए इनकी खूबसूरत कविता का अध्ययन करते हैं जिसका नाम किसान है। किसान का हमारे जीवन में, हमारे देश की आर्थिक गतिविधि में अहम भूमिका है। हमें उनका सम्मान करना चाहिए और उनके प्रति आभार प्रकट करना चाहिए। भारतवर्ष में 23 दिसंबर को नेशनल फार्मर्स डे के रूप में सेलिब्रेट किया जाता है, जो देश के पांचवें प्रधानमंत्री चौधरी चरण सिंह का जन्म दिवस है। तो आइए कविता का अध्ययन करें। नहीं हुआ है अभी सवेरा, पूरब की लाली पहचान, चिड़ियों के जगने से पहले खाट छोड़ उठ गया किसान। नहीं हुआ है अभी सवेरा, पूरब की लाली पहचान, चिड़ियों के जगने से पहले खाट छोड़ उठ गया किसान। खिला पिलाकर बैलों को ले करने चला खेत पर काम, नहीं कोई त्योहार न छुट्टी, उसको नहीं कभी आराम। गरम गरम लू चलती सनसन, धरती जलती तवा समान, तब भी करता काम खेत पर, बिना किए आराम किसान। बादल गरज रहे गर गर गर, बिजली चमक रही चमचम, मूसलाधार बरसता पानी, जरा न रुकता लेता दम। हाथ पांव ठिठुरते जाते, घर से बाहर निकले कौन, फिर भी आग जला खेतों की, रखवाली करता वह मौन। है किसान को चैन कहाँ, वह करता रहता हरदम काम, सोचा नहीं कभी भी उसने, घर पर रह करना आराम। तो इस प्रकार हम लोगों ने किसान कविता का अध्ययन किया है। आइए एक बार इसको फिर से दोहराते हैं। नहीं हुआ है अभी सवेरा, पूरब की लाली पहचान, चिड़ियों के जगने से पहले खाट छोड़ उठ गया किसान। खिला पिलाकर बैलों को ले करने चला खेत पर काम, नहीं कोई त्योहार न छुट्टी, उसको नहीं कभी आराम। गरम गरम लू चलती सनसन, धरती जलती तवा समान, तब भी करता काम खेत पर, बिना किए आराम किसान। बादल गरज रहे गर गर गर, बिजली चमक रही चमचम, मूसलाधार बरसता पानी, जरा न रुकता लेता दम।
हाथ पाँव ठिठुरते जाते, घर से बाहर निकले कौन, फिर भी आग जला खेतों की रखवाली करता वह मौन। है किसान को चैन कहाँ, वह करता रहता हरदम काम, सोचा नहीं कभी भी उसने घर पर रह करना आराम। जय किसान, जय किसान, जय किसान। धन्यवाद।